हलो दोस्तों सो जैसा आप देख रहे हैं मैं आपको जो है पहले ट्रिप मेटर दिखा देता हूं मेरी गाड़ी टोटल चलिए 54,439 और मैं अभी जो आ रहा हूं जैसा पहले माले देख लिए 20.7 20.7 मेरी ड्राइविंग हुए 2.24 आर्स की मैं अभी बैंगलोर में बीटिम ल सेवन किलोमेटर पर आवर 137 की किलोमेटर डिस्टेंस मैंने चला है और अभी 107 30 और अभी बचा है सो आप देख सकते 730 प्लस 737 चलिए अभी जो है फाइनली मैं अपने घर पर आ चुक हूं जो है वो 56 का हो गया है मैंने जो पिछला आपको अप्गेट दिया था वो था आपका इसका मतलब जब मैं एक्सप्रेस्वेस से एराउंड पांच-छे किलोमेटर आगे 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 आथा छे साथ होगा एंड एक सिगनल पर रुका हुआ था तो एरस्पीडा देर 56 टोटल डिस्टेंस 145 में बीटीम लिया हूँ सिकंड स्टेज से मैं चला था मेरी गाडी में पेट्रोल अल्मूस है वह 680 मैलेज यहां तक मुझे 20.2 का मिला है तो आप यह समझे कि मैं एक्सप्रेस्वेस पर चला था अल्मूस्ट मेरा मैं क्रूस कर रहा था राउंड 85-90 के स्पीड में फिर वहां से मेरा स्पीड कम होके 56 हो गया तो आप देख तक अंदाज लगा सकते हैं कि ट्रैफिक किस टाइप का था सो 22 का मालेज है 2.37 आउर्स के मेरा जर्नी है टोटल यह तो आपको इंजिन के टेंप्रिचर बाहर का टेंप्रिचर है 27 डिग्री और चलिए स्पीड का आ गया कि अबरिस यह जो है मेरे स्पीड हो गया टायर का प्रिशर आप अगर देखेंगे सो टायर का प्रिशर 35 के आसपस में रखाया था यह दोनी कार्ट का मेरे टेंपेस है जो पिछले डीड साथ से में उसमें में कर रहा हूं इसने हमेशा मुझे एक को रिट दी है रिजल्ट कौन बोलता है कि भी मैलेज नहीं मिलता है आप देखिए 145 किलोमेटर में मुझे मैलेज 20.2 का मिला बट उनली तिंक एस्पी 95 के साथ में और साथ में आप देखें तो यह मेरा जो है कारलिंग किट का डैश केम कम वह कंपेंट है जिससे कि मेरा एंड्रोइड आटो जो है आप देखेंगे तो कोड लिस्त हो जा देखिए इसमें मैंने यह जो कॉड है यह इसमें जा रहा है सुच मैंने आपको यह अपडेट दिया है मेरी गाड़ी जैसे मैंने आपको पहली बहुताया होगा कि फेब एंड दोहजार रिकिस के है तो तीन साल हो चुका है चौथा साल अभी चल रहा है 54,000 चलने के बाद में मुझे यह मैंजी मिलता है तो अगर आप लोग को मेरा यह अपडेट पसंद आया हो तो आपने मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही अगर ल झाल